नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy 2.0 पर। मैं हूं ankit awasthi, आप हैं मेरे साथ में आज के एक सेशन पर चर्चा करने के लिए। इस सेशन में हम चर्चा करेंगे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने इसीलिए इस पर अलग से टैगिंग भी करवाई है कि RNA for UPSC and state PSC, जो भी विद्यार्थी सीरियस कैंडिडेट हैं, ये 2.0 पर हम लोग एजुकेशनल वीडियो कवर करते हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। उनमें से एक ये टाइटल है, इसको अभी जितना अच्छा हो सके मार्क करके रख लीजिएगा, संभव है कि आपको आने वाली परीक्षाओं में कहीं पर ये टाइटल दिखाई पड़ जाए। टाइटल क्या है इसके बारे में मैं आपको विस्तार से बताता हूं, इधर सुनिए। G7 देशों से Climate Funding प्राप्त करेगा पाकिस्तान। ये तो केवल आपको ध्यान दिलाने के लिए है क्योंकि पाकिस्तान नाम से आपका ध्यान एकदम आ जाता है कि और कुछ कुछ हो रहा है। वास्तविकता में इससे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि Global Shield Climate Funding, तो आप इसको अपने एक टाइटल के रूप में बना के रख लें, Global Shield Climate Funding. ये जो टाइटल मैंने आपके सामने यहां लिखा है ना, ये आपके जीएस पेपर 3 यूपीएससी मेंस के अंदर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें आप असल में एनवायरनमेंट एंड बायोडाइवर्सिटी के रिलेशन में बात करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंटली जो ये डिजास्टर मैनेजमेंट है ना, असल में इसके लिए ये काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रिसेंट डेज में पर्यावरण के कारण जो डिजास्टर्स हो रहे हैं उनको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं दिखाई क्यों नहीं दे रहा हूं, हम्म, ठीक है, क्लियर। तो आप अपने टाइटल को इस तरह से डिसाइड कर लें। और हमेशा की तरह मैं करंट की न्यूज़ के साथ आपको दो अतिरिक्त खबर भी करंट की पढ़ाता हूं। उनमें से वर्तमान में चर्चा में है कि गूगल ने गूगल प्रतियोगिता के लिए 2022 के डूडल विजेता के रूप में किसे घोषित किया है। जो गूगल शब्द लिखा आता है ना, that is doodle, तो उस डूडल के लिए किसको विजेता घोषित किया आप ये बता दें। दूसरा है अमूर फाल्कन महोत्सव का 7वां संस्करण कहां मनाया गया, ये भी आप कमेंट बॉक्स के अंदर जवाब दे दें। सेशन के अंत में मैं आपको इनके सही जवाब भी साझा करूंगा, ठीक है। <coughs> चलिए मुद्दे पर आते हैं। तो Pakistan will be among first to receive G7 global shield climate funding, ये रॉयटर्स ने भी ऐसे ही लिया है। क्यों? देने को तो बहुत सारे देश हैं जिनको मिला है क्लाइमेट फंड, लेकिन पाकिस्तान के नाम से सबका ध्यान आ जाता है कि पाकिस्तान को, अरे फिर तो चलो देखो, वो वाली चीज इनको भी पता है, इनको भी पता है, इनको भी पता है और हमको भी पता है, इसलिए पाकिस्तान हमने भी आपके लिए टिका दिया। लेकिन उससे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज है ना, वो लोग Global Shield प्रोग्राम है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या है तो मैं टू द पॉइंट आपको वहीं लेकर चलता हूं। आपको, आपको मालूम होगा अफ्रीका का एक देश है जिसका नाम है इजिप्ट। वहां पर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज नंबर 27 चल रहा है। यूपीएससी के विद्यार्थी यदि आप सीरियस कैंडिडेट हैं तो आपको ये cop27 के बारे में डिटेल से पता होना चाहिए। COP 26, COP 27, COP के जितने भी इवेंट्स हुए हैं वो आपको अच्छे से पता होने चाहिए। फिलहाल यह इवेंट चल रहा है। इवेंट कहाँ चल रहा है? इजिप्ट के अंदर एक जगह है जिसका नाम है शर्म अल शेख। तो शर्म अल शेख नामक स्थान पर cop27 अभी आयोजित हो रहा है, 18 तारीख तक चलेगा। ये क्या होता है जो नहीं जानते उन्हें मैं बता दूं कि यूनाइटेड नेशंस ने एक फ्रेमवर्क बना रखा है ताकि क्लाइमेट चेंज को कॉम्बैट किया जा सके, है ना, यूएनएफसीसीसी, ठीक है। अर्थात पर्यावरण के अंदर जो परिवर्तन हो रहे हैं इसको कैसे, इससे कैसे लड़ा जाए, यानी इसके चैलेंजेस को कैसे फेस किया जाए, ठीक है। इसको लेकर के पार्टीज बैठती हैं, आपस में मीटिंग्स होती हैं, उनमें जो मीटिंग चल रही है वो cop27 फिलहाल चल रही है, ठीक है, यानी 27वीं बैठक चल रही है। इसमें दुनिया भर की तरफ से बहुत सारे लोग आप आकर अपनी बातें रखते हैं। दुनिया भर के अंदर राष्ट्र प्रतिनिधि बड़ी मात्रा में यहां पहुंचते हैं, है ना। तो राष्ट्र के प्रतिनिधियों में भारत की तरफ से पर्यावरण मंत्री गए हैं, पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव जी यहां पर गए हैं, पहला पॉइंट। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। इसके अंदर एक पहली बार इनिशिएटिव लिया गया है, इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि इस तथ्य को आप याद रखें। पहली बार क्या क्या किया गया है? पहली बार एक इनिशिएटिव लिया गया है Global Shield का, और वो क्या है? Global Shield पैकेज जो है उसमें Bangladesh, Costa Rica, Fiji, Ghana, Pakistan, Philippines and Senegal, इन सबको शामिल करके कुछ पैसा दिया गया है। पैसा किस बात के लिए दिया गया है? यह मानते हुए कि आपको पर्यावरण की वजह से बड़ा नुकसान हुआ है। हमने हालांकि न्यूज में हाईलाइट पाकिस्तान को ही किया है, है ना, क्योंकि पाकिस्तान आई कैचर हो चुका है। अब इसके अलावा और देश भी शामिल हैं, इनके नाम आपको पता होने चाहिए, है ना, इकलौता पाकिस्तान नहीं है। फिर सवाल पूछेंगे तो फिर पाकिस्तान को क्यों इतनी वैल्यू दी जा रही है? इसलिए दी जा रही है क्योंकि जिन्होंने इस प्रोग्राम को बनाया उसमें पाकिस्तान था ही नहीं। ये global initiative, global shield fund को प्राप्त करने वाला देश तो है, लेकिन इस कार्यक्रम को बनाने के लिए जो लोग आगे आए थे उन देशों में पाकिस्तान नहीं है। बताएंगे, इस विषय को भी बताएंगे कि पाकिस्तान पर स्पेशलाइज्ड फोकस क्यों किया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आपके सामने फिलहाल यह एक मैप है जिसमें आपको दिखाने का प्रयास किया गया है कि इजिप्ट के अंदर cop27 हो रहा है। ये रहा इजिप्ट, आपको ये मालूम होना चाहिए, जो रिवर नाइल का जो क्षेत्र आप जानते हैं उस जगह पर आप इसे पढ़ रहे हैं। क्लियर? तो यहां पर यह कार्यक्रम चल रहा है और इस मीटिंग के अंदर वनरेबल कंट्रीज जो हैं, जो कि क्लाइमेट की वजह से बहुत ज्यादा प्रभावित हैं, कौन सी कंट्रीज प्रभावित हैं? जिनके अंदर बड़ी मात्रा में बाढ़ आ रही है, बड़ी मात्रा में सूखा पड़ रहा है, बड़ी मात्रा में तूफान आ रहे हैं। जैसा आप सभी जानते हैं कि इस दुनिया में जितनी भी कोस्टल कंट्रीज हैं सामान्यतया वो मोस्ट वनरेबल कंट्रीज कंसीडर की जाती हैं, या फिर ऐसी कंट्रीज जो भूकंप के संभावित जोन में सबसे ऊपर हैं। जैसे रिसेंटली अभी तीन दिन पहले ही नेपाल में भूकंप आया, तीन चार दिन पहले, जिसका सेंटर वहीं था। नेपाल में एक बार जब भूकंप आया था तो बड़ी मात्रा में त्रासदी हुई थी, याद होगा आप सभी को। एग्जैक्टली ऐसे बहुत से देश हैं, नेपाल हुआ, अफगानिस्तान हुआ, या फिर अफ्रीकन कंट्रीज हुए, जहां पर या तो डेजर्ट की वजह से लोग ग्रो नहीं कर पा रहे हैं, कहीं पर अर्थक्वेक की वजह से नहीं कर पा रहे हैं, या कुछ देश ऐसे हैं जहां प्राकृतिक रूप से अगर कोई वॉल्केनो बन गया तो उसकी वजह से लोग ग्रो नहीं कर पा रहे हैं, है ना। कहीं पर बहुत तेज आंधी तूफान आ गया, उसकी वजह से वहां पर मतलब चीजें नष्ट हो जा रही हैं। कुछ देश ऐसे भी हैं रिसेंट डेज में जिनमें आपको पता है कि समुद्र का जल स्तर बढ़ जाएगा तो वो देश शायद आने वाले समय में पूरे पूरे डूब जाएंगे। तो ऐसी स्थिति में ये सारे के सारे वो देश हैं जो पर्यावरण की वजह से प्रभावित हैं। इन देशों ने एक बार मिलकर वी ट्वेंटी नामक एक संगठन बनाया। वी ट्वेंटी, यहां V stands for vulnerable, vulnerable twenty group, ठीक है। इनिशियली ये देश मिले और इन्होंने एक संगठन बनाया और उसका उद्देश्य रखा कि हम लोग आपस में मिलकर दुनिया का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करेंगे और कहेंगे लोगों से कि पर्यावरण को हमने जितना नुकसान नहीं पहुंचाया उससे ज्यादा नुकसान हमें खुद हो गया। उदाहरण के लिए अगर आज मैं ये कहूं कि तूफान की वजह से या फिर साइक्लोन या फिर समुद्र के बढ़ते जल स्तर की वजह से मालदीव्स, मॉरिशस को बड़ा घाटा हो सकता है आने वाले समय में, तो मैं आपसे पूछूं कि क्या मालदीव्स और मॉरिशस समुद्र का जल स्तर बढ़ाने वाले देश हैं क्या? स्वाभाविक सा सवाल है ना। क्या इनकी वजह से समुद्र का जल स्तर बढ़ रहा है क्या? जवाब होगा नहीं। तो किनकी वजह से बढ़ रहा है? जो प्रदूषण फैला रहे हैं। प्रदूषण कौन फैला रहा है? प्रदूषण का और विकास का एकदम प्रोपोर्शनल संबंध रहा है, अर्थात जिन्होंने डेवलपमेंट किया है उन्होंने डेफिनेटली कभी पॉल्यूशन फैलाया होगा या आज भी फैला रहे होंगे। इसी क्रम में नाम आता है वेस्टर्न वर्ल्ड का, यानी यूरोप का और अमेरिका का। उसके बाद नाम आता है चाइना का और इंडिया का, यानी एशिया के अंदर जो चाइना, इंडिया, कोरिया, जापान जैसे देश हैं जो डेवलपमेंट में लगे हैं। इनका अर्थ यह है कि ये बड़ी मात्रा में प्रदूषण फैला रहे हैं। इनका प्रदूषण पर्यावरण के अंदर तापमान बढ़ाता है, तापमान बढ़ने से ग्लेशियर पिघलते हैं, बर्फ पिघलती है तो नदी का पानी बढ़ता है, पानी बढ़ता है तो समुद्र का जल स्तर बढ़ता है, समुद्र का जल स्तर बढ़ता है तो ये लोग डूबते हैं। तो कारण कौन जिम्मेदार था? जो डेवलपमेंट में लगे हुए थे। इसलिए ये देश कहते हैं कि भाई हमने अपने आप को डूबने का तरीका नहीं बनाया, चूंकि आपने विकास के नाम पर हमें डुबोया है, तो ऐसी स्थिति में आपसे गुजारिश है कि हमें निकालिए भी, यानी कि हमें इस संकट से बाहर निकालिए। ऐसी स्थिति में जो cop27 है ना, इस बार इसके अंदर ये एजेंडा रखा गया था। क्या एजेंडा रखा गया था? कि दुनिया के अंदर जो लॉस हुआ पर्यावरण परिवर्तन की वजह से या डैमेजेस हुए, उन लॉस और डैमेजेस को काउंट करा जाए और उसके लिए कोई फंड या इनिशिएटिव लॉन्च किया जाए।
ठीक है, फंड किस प्रकार से कि उन देशों को कोई ना कोई आर्थिक मदद दी जाए, अभी से उनको कुछ हेल्प की जाए जो पर्यावरण परिवर्तन के कारण प्रभावित हो रहे हैं। उदाहरण के लिए पर्यावरण पर, पर परिवर्तन के कारण ही पाकिस्तान में अब तक की सबसे भीषण बाढ़ आई है, जिसके चलते सैकड़ों लोग मारे जा चुके हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर का नुकसान हो चुका है, बहुत सारी वहां पर डिजीज फैलने की संभावना है क्योंकि बारिश का पानी जमा रहता है तो उसकी वजह से बीमारियां भी बनती हैं। ऐसी स्थिति में इन इस Global Shield क्लाइमेट फंड जो बना, इसने अपने द्वारा जो फंडिंग है वो पाकिस्तान को भी देने का निर्णय लिया है। हालांकि पाकिस्तान वनरेबल 20 कंट्रीज में नहीं था, यानी प्रभावित होने वाले देशों में नहीं था। यह मैंने आपको शुरुआत में ही क्लियर कर दिया है। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं। देखिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे गुजारिश है यदि आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज इसका सिंसियरली राइट अप बनाइएगा, नोट बनाइएगा। यही कारण है मैंने ऊपर आरएनए में आज लिखवाया है RNA for UPSC and state PCS, तो कृपया करके ये विद्यार्थी अपने लिए इसे एक प्रॉपर नोट की तरह से बनाएं। हम रियल न्यूज एंड एनालिसिस में बहुत सारी चीजें डिस्कस करते हैं जो सबके काम की होती हैं, लेकिन कुछ स्पेशलाइज्ड टाइटल हैं जिनके ऊपर इस तरह का टैग मैं आपको डालकर देता रहूंगा। ठीक है, अच्छा, तो अब ऐसी स्थिति में पाकिस्तान को भी मिल रहा है, घाना को भी मिल रहा है, बांग्लादेश को भी मिल रहा है, तो इसमें G7 का क्या रोल है? तो सर cop27 में हुआ ये कि G7 देश और ये वनरेबल 20 देश, इन्होंने मिलकर के डिमांड करी। डिमांड क्या? G7 डेवलप्ड कंट्री हैं और वनरेबल 20 पीड़ित कंट्री हैं। इन दोनों ने एक दूसरे के साथ बैठ करके बातचीत की कि भाई साहब कुछ तो पैसा दे दो। ऐसी स्थिति में वनरेबल 20 के ग्रुप्स ने, आप इधर न्यूज की कटिंग देख सकते हैं, ये है V20 group of finance ministers, news पढ़ सकते हैं। V20 and G7 today officially launched Global Shield an initiative for pre-arranged financial support designed to quick deployed in times of climate disasters। यानी कि कल को कहीं प्राकृतिक आपदा आए तो उसके लिए एक फंड बना लेते हैं। Initial contribution includes 170 million euro from Germany, यानी 170 मिलियन यूरो यहां पर एक फंड के रूप में जर्मनी ने दिया है और लगभग 40 मिलियन यूरो और देशों ने जो डेवलप्ड नेशन है उनके द्वारा दिया गया है। आपका दिमाग कहेगा यार बहुत पैसा दे दिया। cop27 के अंदर एक प्रोग्राम बनता है जिसके अंदर क्लाइमेट शील्ड प्रोग्राम बनाया जाता है और इतना पैसा जर्मनी अकेला दे दिया। पहली बात, जर्मनी वर्तमान में अध्यक्षता कर रहा है G7 की, नंबर एक। नंबर दूसरा, ऑब्वियस सी बात है डेवलपमेंट इनके पास भी लंबे समय तक रहा है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात है कि क्या ये इतना फंड पर्याप्त है?
तो इसको कहा जाता है ऊंट के मुंह में जीरा, यानी कि जितना पर्यावरण की वजह से अभी तक नुकसान हो चुका है उसके मुकाबले यह फंड बहुत ही कम है। अकेला पाकिस्तान बोलता है कि हमें लगभग 10-20 बिलियन डॉलर का घाटा हो चुका है, बिलियन डॉलर का। ये मिलियंस में फंड बना रहे हैं और फंड भी कैसा बना रहे हैं? इंश्योरेंस प्रोग्राम की तरह से बना रहे हैं। दैट मींस कल को अगर किसी के पास में डिजास्टर आए, देखिए in times of climate disasters, ताकि यहां देखिए design to be quickly deployed, मतलब कल को अगर जरूरत पड़ जाए तो तुरंत इसे डिप्लॉय किया जा सके, इसे भेजा जा सके कि लो भाई यूज कर लो इस फंड को। आई बात समझ में? तो क्विकली डिप्लॉय हो सके किस समय पर? डिजास्टर के समय पर। इस वजह से इन देशों ने मिलकर एक फंड रेज किया है। उम्मीद है आप सभी को यहां तक की बात समझ में आ गई हो। अब आप पूछेंगे कि सर एक बात बताइए, इसमें कितने देश हैं? क्या केवल दुनिया के 20 ही देश हैं जो प्रभावित हो रहे हैं? जी नहीं, प्रभावित देशों की संख्या है 58। संगठन का नाम वी ट्वेंटी है। संभावित है कि आपसे यह सवाल पूछा जा सके, ठीक है। वी ट्वेंटी की स्थापना करने वाले जो देश थे उनमें बहुत ही मिनिमम देश शामिल थे, और वो 20 देश कौन से थे? Afghanistan, Bangladesh, Barbados, Bhutan, Costa Rica, East Timor, Ethiopia. ये वो देश हैं जो तुलनात्मक रूप से प्रोग्रेस में थोड़ा पीछे हैं। ऐसी स्थिति में नुकसान इनको हो रहा है, प्रगति कोई और कर रहा है। इन्होंने वी ट्वेंटी का ब्लॉक बनाया था, ठीक है। इस वी ट्वेंटी ब्लॉक में अब तक कौन शामिल हो चुका है, कब बनाया गया था? 8 अक्टूबर 2015 को वी ट्वेंटी बना था। कहां बना था? पेरू, लीमा के अंदर, लीमा पेरू के अंदर इसका निर्माण हुआ था। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के साथ बैठ करके इसका निर्माण किया गया था। अब हुआ ये कि अब प्रभावित देशों की संख्या बढ़ती चली गई। वर्तमान में वी ट्वेंटी के अंदर 58 नेशंस हैं। ध्यान से सुन लीजिएगा, ये बिल्कुल जी सेवेंटी सेवन ग्रुप की तरह से है, जहां पर असल में दिख 77 रहा है लेकिन मेंबर्स ज्यादा हैं। एग्जैक्टली वी ट्वेंटी में दिख 20 रहा है लेकिन मेंबर्स 58 नेशंस हैं। सवाल आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। यहां पर कुल 1.5 बिलियन पॉपुलेशन कुल मिलाकर इन 58 देशों में रहती है। इनका दुनिया के अंदर जो कार्बन इमिशन है, यानी जिसकी वजह से पॉल्यूशन होता है, उसमें 5% ही योगदान है। और इनकी जीडीपी भी आप देख सकते हैं 2.4 ट्रिलियन डॉलर की कुल जीडीपी है। आप ऐसे सोचिए, इंडिया अकेले की 3.5 ट्रिलियन डॉलर के आसपास जीडीपी है, यहां 58 देश मिलकर के 2.5 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी लेकर बैठे हैं। दैट मीन्स आप इस बात से समझ सकते हैं कि इनका आर्थिक विकास और इनकी कार्बन उत्सर्जन लगभग समानुपाती चल रहे हैं, यानी जीडीपी में भी ग्रोथ नहीं है तो कार्बन उत्सर्जन में भी ग्रोथ नहीं है, ठीक है। तो डेवलप्ड नेशंस पर एक मोरल ऑब्लिगेशन आया, इस वजह से G7 को साथ लिया गया।
तो वी ट्वेंटी यानी कि वनरेबल 20 ग्रुप्स और G7 देश, G7 में कौन-कौन? Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और यूएसए, इन्होंने cop27 के अंदर बैठकर, जो कि शर्म अल शेख के अंदर हुआ, वहां क्लाइमेट वनरेबल फोरम जो कि 2009 में बना था, उसके साथ मिलकर ये डिसाइड किया कि चलिए एक हम फंड बनाते हैं। क्लियर हो गया? वी ट्वेंटी समझ में आ गया, वी ट्वेंटी कब बना ये समझ में आ गया, वी ट्वेंटी के अंदर कौन-कौन थे ये समझ में आ गया होगा। क्लाइमेट वनरेबल फोरम क्या है ये भी मैं आपको बता दूं, ये भी एक ऐसा फोरम है जिसमें वर्तमान में 55 सरकारें शामिल हैं और इन 55 सरकारों के अंदर इसकी स्थापना वर्ष 2009 के अंदर की गई थी। ये तथ्यात्मक जानकारी आपको अतिरिक्त रूप से पता होनी चाहिए। क्लियर हो गया? ठीक है। तो क्लाइमेट वनरेबल फोरम के बारे में मैंने आपको बता दिया। क्लाइमेट चेंज की वजह से प्रभाव क्या-क्या पड़ा, ये सारी चीजें आप लोग जब भी यूपीएससी का आंसर प्रिपेयर करते हैं आपको पता होता है, नहीं भी पता है, ये सारी स्लाइड समेत पूरा पीडीएफ जो कंटेंट का है ना, ये क्लास पूरी होने के बाद मैं अपने Telegram channel ankit avasthi sir, जो कि वेरीफाइड अकाउंट है, A V A S T H I, Ankit Awasthi sir नामक वेरीफाइड अकाउंट पर आपसे शेयर कर दूंगा। आप वहां से जाकर के इसे डाउनलोड कर लेना, पूरा हो जाएगा ये, ठीक है। वर्तमान में 58 कंट्रीज में आपका सवाल बनेगा कि वी ट्वेंटी में अब 58 कंट्रीज आ चुकी हैं, क्या इन 58 कंट्रीज में इंडिया भी है क्या? तो आंसर है जी नहीं। आप यहां देख सकते हैं, यहां पर इंडिया का कोई भी नामो निशान नहीं है, ना ही इनमें पाकिस्तान शामिल है, ना इंडिया है ना पाकिस्तान है, दोनों नहीं है, लेकिन इस फंड को लेने वालों में पाकिस्तान का नाम भी शामिल है। क्लियर है? तो फंड क्यों दिया गया पाकिस्तान को? तो उसके लिए आप ये समझ सकते हैं कि वहां पर जो अभी क्लाइमेट की वजह से बाढ़ का आना पाया गया, उसको लेकर के इन्होंने आउट ऑफ बॉक्स जाकर थोड़ी मदद करने की बात की है। क्लियर हो गया? तो उम्मीद है कि आप लोगों को यह बात भी अच्छे से समझ में आ गई हो। यहां पर जर्मनी ने 170 मिलियन यूरो, डेनमार्क ने 4.71 मिलियन यूरो, आयरलैंड ने 10 मिलियन यूरो, इस प्रकार से धन जो है यहां पर शेयर किया है। क्लियर? अच्छा, अब सवाल बनता है कि इसका क्रिटिसिज्म क्या है। क्रिटिसिज्म यह है कि 28 साल में पहली बार जाकर के लॉस और डैमेज की फंडिंग की कोई ऑफिशियल घोषणा हुई है। ध्यान से सुनिएगा, 28 साल में, यानी कि जब से बना है यूएनएफसीसीसी तब से चर्चाएं ही हो रही हैं। ये 27वीं बैठक है, तब जाकर के पर्यावरण की वजह से जो नुकसान हुए हैं उनके नाम पर कोई फंड बनाया गया है। अब लॉस और डैमेज का फंड तो बन गया, लेकिन मुसीबत यह है जनाब कि आपने इसको भी इंश्योरेंस में रखा है। इंश्योरेंस का मतलब क्या हुआ कि आप जो पैसा चाहते हैं पहले उस फंड के लिए खुद से कुछ पैसा दे करके रखिए, बिल्कुल वैसे ही जैसे आप में से अधिकांश लोग जो गाड़ी रखते हैं, कार, मोबाइल, पर्स जो भी रखते हैं, वो कोई कई बार इनका इंश्योरेंस भी करा लेते हैं। अर्थात मैंने अगर बाइक खरीदी, बाइक के साथ में मुझे पता चला कि पांच हजार रुपए में मुझे एक इंश्योरेंस मिल रहा है कि अगर मेरी बाइक ये जो पचास हजार रुपए की है चोरी हो जाएगी तो मुझे पचास हजार रुपए मिल जाएंगे। एक तरह से ये समझिए कि इन देशों से भी इंश्योरेंस के नाम पर पैसा वसूला जाएगा। पैसा वसूल करके जब उनको आवश्यकता पड़ेगी तो इस फंड में से निकाल के पैसा उनको दे दिया जाएगा।
तो ये देश कहते हैं कि जनाब हमारे ही इंश्योरेंस से हमें पैसे देने की जो कला आपने पाई है, हमने तो कोई नुकसान ही नहीं किया। जब नुकसान नहीं किया तो हमको हमसे ही पैसा देकर के क्यों ये काम करवाया जा रहा है? वास्तविकता में इसका तरीका और होना चाहिए था। तरीका ये कि ये जो देश हैं जिन्होंने दुनिया में डेवलपमेंट के नाम पर इतना नुकसान पहुंचाया है, ये खुद से सुओ मोटू आके बाहर आते और कहते कि हम इस देश की मदद करना चाहते हैं। ठीक है, इसका मतलब इंश्योरेंस जो है वो लॉस और डैमेजेस का एक अच्छा ऑप्शन नहीं है। लेकिन कहते हैं ना, कुछ ना होने से बेहतर है कुछ होना, तो ऐसी स्थिति में कुछ ना होने से बेहतर कुछ होना करके कर दिया गया। आपके सामने प्रमाण है पाकिस्तान में आई बाढ़ का, जिसमें कि पाकिस्तान का कंट्रीब्यूशन भले ही ना हो लेकिन दुनिया का बड़ा कंट्रीब्यूशन था बाढ़ के अंदर, क्योंकि पर्यावरण बदलने में हम सबका योगदान है। ऐसी स्थिति में उसके साथ जो भावनाएं जुड़ गई वो मैंने आपको बता दी। हालांकि जर्मनी ने पाकिस्तान को एडिशनली 10 मिलियन यूरो की घोषणा अक्टूबर 2022 में ही कर दी थी। ठीक है, पाकिस्तान चाहता है कि उसे और भी धन मिले और हर प्लेटफॉर्म पर जाकर वो पैसा मांग रहा है। क्लियर? तो इंडिया के, अच्छा अब एक चीज यहां पर और निकल के आई इसी कोप की बैठक में जो चल रही थी, यहां पर कुछ आइलैंड कंट्रीज ने कहा कि आइलैंड कंट्रीज चाहते हैं कि चाइना और इंडिया से भी पैसे मांगे जाएं, क्योंकि ये लोग भी क्लाइमेट को डैमेज कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में भारत की सरकार का ये स्टैंड मायने रखता है जो हाल ही में बाहर निकल के आया है, और वो ये है कि हम अपने आप को उस चीज के लिए जिम्मेदार नहीं ठहराते जो कि ऑलरेडी हो चुका है। अर्थात दुनिया का जो आज का पर्यावरण स्तर है उसको पहुंचाने में हमारा योगदान नहीं है। जिन्होंने डेवलपमेंट किया कईयों साल पहले, उनका भुगतान अब हो रहा है, तो फिर आज के भुगतान में हमें क्यों शामिल किया जाए? इसलिए इंडिया कहता है कि भाई मैं पैसे नहीं दूंगा, और हां अपने द्वारा यह कमिटमेंट जरूर दे देता हूं कि आने वाले समय में वर्ष 2070 तक हम कार्बन न्यूट्रल हो जाएंगे। कार्बन न्यूट्रल का अर्थ हुआ कि आने वाले समय के अंदर हम जितना कार्बन प्रोड्यूस करेंगे उतना ही हम कंज्यूम कर लेंगे, ऐसा हम लोग मानते हैं। इवन हम ये चाहते हैं कि जो क्लाइमेट फंड्स हैं उनमें से धन हमें भी मिलना चाहिए, क्योंकि नुकसान हमारा भी बहुत हुआ है पर्यावरण की वजह से। इंडिया ने कहा कि हम 2070 तक इमिशन टारगेट्स को जीरो तक ले आएंगे, नेट जीरो तक पहुंच जाएंगे। ऐसी स्थिति में हमें चाहिए 10 ट्रिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट आज के समय से, यानी कि आज जो आवश्यकता है हमें 10 ट्रिलियन डॉलर का अगर इन्वेस्टमेंट मिले तब जाकर हम 2070 में कार्बन न्यूट्रल होंगे। अगर आप हमसे चाहते हैं कि हम अगले 25 सालों में ही कार्बन न्यूट्रल हो जाएं तो हो जाएंगे, हमें 13.5 ट्रिलियन डॉलर दे दीजिए, हम कार्बन न्यूट्रल हो जाएंगे। दुनिया कहती है कि कंट्री के अंदर जो सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित करने वाले देश हैं उनमें, वर्ल्ड के अंदर, उनमें चाइना सबसे ऊपर है, फिर अमेरिका, फिर यूरोपियन यूनियन और फिर इंडिया का नाम आता है।
ऐसी स्थिति में चूंकि इतना बड़ी मात्रा में कार्बन का उत्सर्जन हो रहा है, पर कैपिटा के हिसाब से अगर बात करें यानी प्रति व्यक्ति कार्बन उत्सर्जन में सबसे आगे जो है वो अमेरिका है और उसके बाद नंबर दो पर रशिया है और उसके बाद पर नंबर चाइना का आता है, फिर यूरोपियन यूनियन का आता है, फिर इंडिया का आता है। दैट मीन्स हम कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित तो कर रहे हैं लेकिन रिलेटिवली दुनिया से काफी पीछे चल रहे हैं। 2070 तक हम लोग इस काम को कर ले जाएंगे, जिसके लिए हमें कुछ नीतिगत परिवर्तन करने होंगे। जैसे हम अपने देश के अंदर फॉसिल फ्यूल का उपयोग कम करने की तरफ कार्य करेंगे, लो कार्बन ग्रोथ के ऊपर काम करेंगे, रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे, एनर्जी कंजर्वेशन का प्रयास करेंगे, न्यूक्लियर एनर्जी 2032 तक डबल कर देंगे, एक्सपेंड रिन्यूएबल एनर्जी करेंगे और पावर ग्रिड को मजबूत करेंगे। हमारे कुछ माइलस्टोन्स रखे हैं, हमारे मंत्री जी के द्वारा इनका डिस्कशन किया गया। COP27 में ये पॉइंट, ये वाली स्लाइड अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं साइड में हट जाऊं तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट स्लाइड है। आप इसके अंदर COP27 में भारत ने क्या कहा, आप उस पॉइंट को नोट कर सकते हैं यहां से। जैसे भारत ने कहा कि हम 2070 तक कार्बन न्यूट्रल होने के नाम पर 2021 में नेशनल हाइड्रोजन मिशन लॉन्च किए थे। जो भी स्टेट पीसीएस और यूपीएससी के विद्यार्थी हैं, कृपया करके नेशनल हाइड्रोजन मिशन क्या है इसको पूरी तरह तैयार कर लीजिए। पहला पॉइंट आपके आंसर के अंदर यही होगा। दूसरा, एटलीस्ट तीन गुना हम न्यूक्लियर कैपेसिटी 2032 तक कर जाएंगे। मैंने 2032 में डबल बोला था, जबकि ये ट्रिपल करने की बात कर रहे हैं। 2032 तक हम तीन गुना न्यूक्लियर एनर्जी प्रोड्यूस कर लेंगे। नंबर तीसरा, इथेनॉल ब्लेंडिंग का जो टारगेट है वो 2025 में हम 20% कर देंगे। यानी जो हमारे कार्बन फ्यूल्स हैं जैसे कि डीजल है, पेट्रोल है, इसके अंदर जो हम इथेनॉल की ब्लेंडिंग कर रहे हैं जो कि हमारे देश में बन के आ रहा है, उसको बढ़ा करके 20% कर देंगे ताकि उत्सर्जन कार्बन का थोड़ा कम हो। Maximising the use of electric vehicles, increase public transport. हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट के केस में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का उपयोग बढ़ाएंगे। Increase climate finance to be provided by developed nation, यानी हमारे द्वारा डेवलप्ड नेशन के लिए फाइनेंस प्रोवाइड करने की बात जो की जा रही है, उनसे हम चाहेंगे कि वो हमें फाइनेंस उपलब्ध कराएं। The long term strategy aim as keeping global temperature well below two degree Celsius, और हम इस चीज के लिए कटिबद्ध हैं कि इस सदी के अंत तक यानी वर्ष 2100 तक जो तापमान बढ़े वो वर्तमान तापमान से दो डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा ना बढ़े। ये बातें हम लोगों ने वहां पर की हैं। होपफुली जो भी विद्यार्थी पढ़ने वाले हैं उनके लिए ये बहुत काम की चीज रही होगी। फिलहाल सवाल के जवाब का समय आ गया है। मैंने शुरुआत में आपसे दो सवाल पूछे थे। पहला पॉइंट है श्लोक मुखर्जी जो कि कोलकाता से हैं, उन्हें डूडल बनाने के लिए गूगल ने सम्मानित किया है। ठीक है, श्लोक मुखर्जी जिन्होंने इस प्रकार का एक डूडल बनाया था गूगल के लिए, इन्हें सम्मानित किया गया है। श्लोक मुखर्जी विनर बने हैं 2022 के। इसके अलावा साथियों दूसरा है मणिपुर जो है वो अमूर फाल्कन फेस्टिवल मंडे को सेलिब्रेट किया, यानी 13 नवंबर को सेलिब्रेट किया। World longest flying migratory bird है अमूर फाल्कन, आप इसे इसलिए ध्यान रख सकते हैं। अमूर फाल्कन फेस्टिवल का पहला महोत्सव 2015 के अंदर बनाया गया था। ठीक है, इसके अलावा आप में से अगर कोई भी साथी Unacademy के साथ जुड़कर पढ़ाई करना चाहता है यूपीएससी के टॉप एडुकेटर्स के साथ, तो मेरा रेफरल कोड है ANKIT10, जिसका यूज करके टॉप एडुकेटर्स के द्वारा क्रिएटेड कोर्स जो प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल को ध्यान में रखकर बनाया गया लाइव क्लासेस हैं, प्रिंटेड मटेरियल नोट्स हैं, one to one mentoring sessions उपलब्ध हैं और बेहतरीन एडुकेटर्स जिनको पढ़ करके आप पास हो सकते हैं उनको आप यहां पर यूज कर सकते हैं। कोर्सेज परचेज करने में मेरा रेफरल कोड आपको मिनिमम 10% का तो डिस्काउंट दिलाता ही है। कोर्सेज इजी ईएमआई ऑप्शंस पर भी उपलब्ध हैं, यानी आप कोर्स को परचेज करते समय कोर्स की फीस को ईएमआई में कन्वर्ट करा सकते हैं, आप उनके अंदर इस तरह की चीजें प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, वर्तमान में नवंबर के अंदर ऑफर चल रहा है, 12 महीने के साथ 3 महीने का एडिशनली ऑफर दिया जा रहा है। यूपीएससी में 10 नवंबर से नए बैच शुरू हुए हैं, आप उनको ज्वाइन करेंगे अगर तो आपको पुरानी क्लासेस भी यहां पर उपलब्ध हो जाएंगी। और हाँ, इस बार 28 नवंबर से सीसेट की क्लासेस शुरू हो रही हैं, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूपीएससी के ड्रीम को पूरा करने में 0% इंटरेस्ट रेट के साथ ईएमआई ऑप्शंस का अगर आप लाभ लेना चाहते हैं तो आप हमारी टेक्निकल टीम को seven eight seven eight one five triple eight two पर भी कॉल कर सकते हैं। कंटेंट की पीडीएफ टेलीग्राम पर उपलब्ध हो जाएगी। धन्यवाद।